Everyone, welcome back to Study Funda. आज का हमारा टॉपिक था आर्ग्यूमेंट राइटिंग के ऊपर। आई होप आप लोगों ने लिख लिया होगा अब तक, और वो मून लाइटनिंग के ऊपर था। अच्छा, ये टर्म बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है पिछले कुछ टाइम से, बिकॉज ऑफ एथिकल कंसर्न या फिर जॉब लॉस की वजह से बहुत ज़्यादा है ये न्यूज़ में। तो ये छोटी छोटी चीज़ें जो आपको पता होनी चाहिए। हो सकता है आर्ग्यूमेंट ना भी आए तो हो सकता है रिपोर्ट राइटिंग आ जाए, वो भी ना आए तो किसी तरीके से एसे में कन्वर्ट करके दे दे। हमने फ़िलहाल इसके ऊपर आर्ग्यूमेंट राइटिंग अटेम्प्ट करी क्योंकि इसके ऊपर बहुत अच्छी आर्ग्यूमेंट बन रही थी। नॉर्मली भी आप देखो, आप किसी से पूछो कि आपके व्यूज़ क्या है मून लाइटनिंग के ऊपर, तो मोस्टली आपको दो तरह के लोग मिलेंगे, जो सपोर्ट कर रहे होंगे और जो नहीं कर रहे होंगे। तो इसलिए इसके ऊपर अच्छी आर्ग्यूमेंट बन सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के डिस्कशन। सबसे पहले इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करेंगे। तो मैंने आपको कई बार बताया, इंट्रोडक्शन में हमेशा आप वो चीज़ लिखोगे जो सबसे लेटेस्ट हुई होगी, फिर चाहे वो सात महीने पहले हुई हो या दो दिन पहले हुई हो, जो भी हुई है, लेकिन आप सबसे लेटेस्ट चीज़ लिखोगे इसमें। तो यहाँ पे हमने इंट्रोडक्शन में विप्रो के बारे में बताया है। सबसे पहले जो मेजर रीज़न की वजह से, कि जिस वजह से ये न्यूज़ में बहुत ज़्यादा आया था, लाइक द हिंदू में लगा, लगातार कंटिन्यूसली बहुत ज़्यादा इसके ऊपर आर्टिकल आए थे, वो इसी वजह से आए थे। Wipro has sacked around three hundred employees for moonlighting. अब हमने बताया है कि एक्चुअली में मून लाइटनिंग होती क्या है। देखो, ये मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिया है, बट अगर आपके पास स्पेस कंसर्न हो या टाइम कंसर्न हो या फिर वर्ड्स की नहीं हो रही हो जगह, तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो, कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ये वाला एग्जाम्पल याद नहीं आ रहा है विप्रो वाला, तो कोई बात नहीं, आप डायरेक्ट फिर डेफिनेशन लिख सकते हो। दोनों चीज़ें मैंने यहाँ लिख दी है क्योंकि मेरे ख्याल से दोनों इंपॉर्टेंट थी। It refers to the practice of working for one organization while also taking up extra responsibilities and jobs, typically without the employer's knowledge, is referred to as moonlighting. देखो, सपोज करो आप एक ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हो, ऑर्गेनाइजेशन ए में आपको यहाँ पे सैलरी मिल रही है, मॉनेटरी बेनिफिट्स मिल रहे हैं, स्पेशल बेनिफिट्स मिल रहे हैं, आपका टीडीएस वगैरह जो भी होता है, आपको सारे बेनिफिट्स यहाँ मिल रहे हैं, इंश्योरेंस वगैरह सब कवर है इसमें। अब आपने क्या करा, आपको लगा कि शायद मुझे अपने अप, अपने आप को अपस्किल करना चाहिए या फिर अपना पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई करना चाहिए, या आपके खर्चे कम हो रहे, नहीं निकल पा रहे हैं, तो एक काम करते हैं, मैं ये वाला काम ले लेता हूँ, चलो वर्क फ्रॉम होम ले लूँगा। जैसे होता है ना कि तीन घंटे के लिए कर लूँगा या फॉर फोर आवर्स या एक शिफ्ट कर लूँगा सिक्स आवर की, इस तरीके से। तो आपने ऑर्गेनाइजेशन बी के पास काम करने चले गए, लेकिन इस ऑर्गेनाइजेशन में आप काम कर रहे हो, इसके बारे में आपने यहाँ पर नहीं बताया। अपनी नाइन टू फाइव वाली जॉब में आपने कहीं भी डिस्क्लोज नहीं करा है कि आप ऑर्गेनाइजेशन बी के लिए भी काम कर रहे हो, तो इसको हम मून लाइटनिंग बोलते हैं। तो इसके ऊपर बहुत स्प्लिट वाले व्यूज़ है, कोई सपोर्ट करता है, कोई नहीं करता है। तो चलिए हम इसी के ऊपर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम फेवर में पॉइंट्स। तो फेवर का मतलब हमारा यही है कि येस, मून लाइटनिंग इंडिया में अलाउ होनी चाहिए। तो उसका सबसे पहला ये है कि हमारे पास मतलब ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करने की फ्रीडम है। अगर हमें यहाँ पर काम करना है और हमारी हॉबी है बी में भी काम करने की, सपोज करो कोई आईटी कंपनी में नाइन टू फाइव और उसका मन कर रहा है कि वो फोटोग्राफी में इन्वॉल्व होना चाहता है, ठीक है, basic example three idiots movie का, और वो आईटी के साथ साथ अपना फोटोग्राफी का पैशन कंटिन्यू करना चाहता है, वहाँ पर भी जॉब कर रहा है दो घंटे की या चार घंटे की या जितने भी वहाँ पे उसे सफिशेंट लग रही है। तो इसको हम बोल रहे हैं कि हमारे पास फ्रीडम होनी चाहिए क्या ऑक्यूपेशन हमें चूज़ करनी है। <clears throat> Employment is a contract between an employer who pays an employee for working for them for n number of hours a day. Employee has all the freedom to choose occupation after his regular employment. बात सारी ये है कि हम नाइन टू फाइव जॉब कर रहे हैं ना आपकी, हमने आपकी जॉब में कोई भी क्रेडिबिलिटी इशू नहीं डाला है। We are actually working for you nine to five. कोई उसमें ऐसा नहीं लगा है आपका कि हमारी, अ, पोटेंशियल कम हो रहा है या फिर हम अपना जितना देना चाहिए स्किल्स उतने नहीं दे पा रहे हैं। हम, हम अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं। हम इस जॉब के बाद इस काम को कर रहे हैं, हम उस जॉब को कंप्लीट करने के बाद दूसरी पे स्विच कर रहे हैं। तो वो हमारा लेजर है कि हमें वो करना है एक्स्ट्रा टाइम। कुछ किसी किसी लोगों को खाली बैठना नहीं पसंद होता है कि नाइन टू फाइव के बाद आप ठीक है आप छः बजे घर पहुंच गए हो तो आपको इतना लंबा देना, आपको नहीं बैठना है, तो वो उनका लेजर का टाइम है कि वो किस तरीके से यूज़ करना चाहते हैं। सेकंड है फिनेंशियल स्टेबिलिटी। देखो फर्स्ट पॉइंट हमारा ऑक्यूपेशन से रिलेटेड था, सेकंड पॉइंट है फिनेंशियल स्टेबिलिटी से रिलेटेड। कुछ लोगों को लगता है कि हमें अपने आप को फिनेंशियली स्टेबल करना चाहिए, तो यहाँ से हमारा ऑर्गेनाइजेशन हमें अच्छा मॉनेटरी बेनिफिट नहीं दे रही है, so let's join organisation B as well किसी भी तरीके से। तो ये भी एक पॉइंट है। It allows people to earn additional supplemental income. This helps them to meet their financial obligations and improve their living standard. तो जो वहाँ पर उनके मॉनेटरी बेनिफिट कम पड़ रहे थे वो एक्स्ट्रा काम करके वहाँ पर अपने मॉनेटरी बेनिफिट कंप्लीट कर रहे हैं और अपनी फैमिली को सस्टेन कर पा रहे हैं। बेसिकली इसका ये मतलब है। अब चलिए थर्ड पॉइंट देखते हैं, एक्वायरिंग न्यू स्किल्स के ऊपर। देखो मैंने अभी आपको बताया था कुछ लोग अपस्किलिंग के लिए काम करते हैं, those who want to upskill themselves. उन्हें लग रहा है कि हम एक्चुअली में एक ही पोर्टफोलियो पर रह गए हैं, हमें अपना पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई करना चाहिए। बेसिकली हम आज इस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं, हो सकता है कल को ऑर्गेनाइजेशन या ये काम इतना ज़्यादा यूज़ में ना हो, so let's just diversify our portfolio. तो आप अपस्किलिंग के लिए काम कर रहे हो या फिर आप अपने पैशन के लिए काम कर रहे हो, आपको ये काम पसंद है इसलिए आप ऑर्गेनाइजेशन बी में जा रहे हो काम करने। तो ये आर्ग्यूमेंट पूरी इसी चीज़ से रिलेटेड है। तो ये यही हमने लास्ट पॉइंट दिया है। It can provide new learning and skilling opportunities. In addition, the skills and expertise will improve individuals' resume. Upskilling can help in job security as high skilled workers tend to be the last one to be laid off during economic downturns. देखो ये भी बहुत अच्छी चीज़ है। अगर एक, अगर आप देखो ना, जब इकोनॉमिक रिसेशन आता है या जब भी रिसेशन जैसी चीज़ें आती है, तो एक इंडिविजुअल जिसके पास सारी स्किल्स है, उसका पोर्टफोलियो डाइवर्स है और वो ये काम भी कर सकता है, वन टू थ्री फोर फाइव सारे काम कर सकता है, तो इसको कंपनी रिटेन कर लेगी।
पर बी इंडिविजुअल जो सिर्फ वन और टू काम कर सकता है उसको निकाल देगी, क्योंकि उसे पता है कि मैं इसे निकाल भी दूँगा तो ये इंडिविजुअल इसकी जगह ले लेगा और साथ में थ्री और फोर का भी काम करता रहेगा। तो इसलिए लोग अपने आप को डाइवर्स, अपना पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई करने के लिए, अपस्किल करने के लिए काम करते हैं। तो ये भी एक पॉइंट है। अब हम अगेंस्ट में पॉइंट देखते हैं। अगेंस्ट में बेसिकली है कि नहीं, मून लाइटिंग इंडिया में अलाउड नहीं होनी चाहिए, मतलब कोई लीगल फ्रेमवर्क नहीं होना चाहिए। वो क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि ये कंपनीज के इंटरेस्ट के अगेंस्ट है। सपोज करो आप इस कंपनी में काम कर रहे हो ऑर्गेनाइजेशन ए में, और आप बी में भी काम कर रहे हो, बट हो सकता है अननोइंगली आप इसको इसके क्लाइंट सेल कर दो या आप इसको इसका डेटा सेल कर दो, क्योंकि आपके पास डेटा है, आपके पास अपने क्लाइंट भी होंगे इस कंपनी में काम करके, तो हो सकता है आप वो सब चीज़ ऑर्गेनाइजेशन बी में सेल कर दो। तो ये कंपनी के इंटरेस्ट के अगेंस्ट है basically. The primary concern companies have against moonlighting is data and confidentiality breaches. Employee having access to critical and proprietary information regarding company process project can pass it on to rivals, thus incre-, impacting competitive advantage. देखा, हम यही बात कर रहे हैं। हो सकता है कि कुछ ऐसा डेटा, कुछ लोग हो सकता है ऑर्गेनाइजेशन ए में बहुत ऊँची पोस्ट पे काम कर रहे हो, उनके पास कुछ ऐसी चीज़ें हो जो उनके राइवल ग्रुप को एक्चुअली में बेनिफिट कर सकती है, और आप वो डेटा पास आउट कर दो, क्योंकि आपने बताया तो है नहीं, यहाँ डिस्क्लोज तो नहीं करा है कि हम यहाँ बी में काम कर रहे हैं। तो इस वजह से कंपनीज कहती है कि हम मून लाइटिंग को सपोर्ट नहीं करते हैं। उसके बाद है second point is about loss of productivity. Companies का ये आर्ग्यूमेंट भी बहुत एक्चुअली में वैलिड है। कुछ लोगों का ये मानना है कि जब आप एक नाइन टू फाइव जॉब कर रहे हो ना, तो आप उसमें अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हो, लेकिन जैसे ही आपको पता चलेगा ना आपको इसके बाद जाके like, uh, seven to ten P M भी जॉब करनी है, तो आपकी प्रोडक्टिविटी यहाँ पे कट जाएगी। आपकी प्रोडक्टिविटी यहाँ शायद सिक्सटी परसेंट रह जाए, क्योंकि आपको अपना फोर्टी परसेंट लेजर टाइम को इसमें भी तो स्पेंड करना है। तो आपको अपनी ओवरऑल जो आपकी हंड्रेड परसेंट की एनर्जी है वो तो कहीं ना कहीं आपको कंजर्व ही करनी है, गेन तो आप कहीं से नहीं कर रहे हो। तो कंपनीज का ये कहना है कि जो हम प्राइमरी ऑर्गेनाइजेशन है, जो हम आपको एक्चुअली में बेनिफिट्स दे रहे हैं, आप वहाँ पे अपनी प्रोडक्टिविटी कम कर लोगे। Working long hours, like two or more jobs, may cause the employee to become distracted, unproductive and neglect primary job responsibilities because of physical and mental fatigue. तो ये यहाँ पे पॉइंट किया गया है कि जो प्राइमरी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, वो कहीं ना कहीं यहाँ पे इम्पैक्ट हो जाएगी जॉब बी की वजह से। थर्ड है misuse of resources. Employee may use the company resources for their second job, which increasing operating expenses. This is unethical as well. अच्छा, इसका बहुत ही छोटा सा एग्जाम्पल हम देखते हैं। सपोज करो, अ, सपोज करो आपको कहीं जाना है कंपनी की कैब यूज़ करके, आपका, आपकी लोकेशन है दिल्ली और आपको कंपनी की कैब यूज़ करके जाना है नोएडा। सिंपल लोकेशन है, ठीक है।
हो सकता है आपकी जॉब हो गुड़गांव में, तो आप कैब वाले को बोल सकते हो कि मुझे नोएडा नहीं, आप मुझे गुड़गांव ड्रॉप कर दो सेकंड जॉब लोकेशन पे। तो ये एक्चुअली मैं कंपनी की, ये कंपनी ए की रिसोर्सेज है कैब। ये बहुत बेसिक सा एग्जांपल लिया है आपको एक्सप्लेन करने के लिए किस तरीके से वेस्टेज हो सकती है। तो जो आपकी प्राइमरी कंपनी थी ना, उसकी रिसोर्सेज का यहाँ पे वेस्टेज हो रहा है। हो सकता है दिल्ली टू नोएडा आप पहुँच जाते थर्टी मिनट्स में, दिल्ली के आप एकदम मयूर विहार की साइड रहते हो तो नोएडा आप आराम से पहुँच जाते। अब आप मयूर विहार से गुड़गांव आओगे तो वहाँ तो आपको कम से कम डेढ़ घंटा लगेगा। तो ये पॉइंट हम यहाँ पे कह रहे हैं कि बहुत छोटी सी चीज़ से एग्जांपल से एलिबरेट करने की कोशिश कर रही हूँ मैं यहाँ पे कि आप कंपनी को एक्चुअली में रिसोर्सेज उसका मिसयूज़ कर सकते हो अपने पर्सनल बेनिफिट के लिए। इसलिए कंपनी नहीं चाहती है कि मूनलाइटिंग अलाउड हो या लीगल हो इंडिया में। अच्छा, इस पर और भी अगर किसी को आर्ग्यूमेंट लिखनी है, क्योंकि जब ये टॉपिक उठा था तो बहुत सारी वैलिड आर्ग्यूमेंट्स आई थी, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो। बाकी मेरे हिसाब से तीन आर्ग्यूमेंट आप लिखो, पर उसमें कंटेंट होना चाहिए। बहुत टाइम ऐसा होता है कि आप आर्ग्यूमेंट में तो पाँच से छः पॉइंट लिख देते हो और वो रिपीटेशन में होते हैं, उनका कोई भी मतलब नहीं है। आप एक या दो पॉइंट लिखो, एक तो खैर कम हो जाएगा, आप दो लिखो या तीन लिखो, but make sure they are impactful. They should not look like कि बहुत ही वेग सा कुछ कंटेंट दे दिया है और रिपीटेशन हो रहा है और कुछ बहुत ज़्यादा क्लैरिटी ऑफ थॉट्स है ही नहीं। तो वो थॉट प्रोसेस को आप अब चेंज करो, नंबर ऑफ पॉइंट्स को। वो स्कूल और किडिश वाली चीज़ें थी, वो UPSC it will won't work, it won't work in UPSC. अच्छा, कंक्लूजन देना है तो बेसिक सा कंक्लूजन देना है, हमेशा न्यूट्रल होके देना है। Since the pandemic has exposed vulnerabilities of job market and thus in today's time government should come up with dedicated policy on moonlighting while addressing the concern of all the stakeholders involved. देखो, हम, हमेशा मेरे आर्ग्यूमेंट में आपको बहुत ही बैलेंस से कंक्लूजन मिलेंगे। हमने ये भी बोल दिया है कि गवर्नमेंट को मूनलाइटिंग के ऊपर एक डेडिकेटेड पॉलिसी लानी चाहिए। बात यह है कि आप बाकी सभी जितने भी स्टेक होल्डर इन्वॉल्व है लेबर मार्केट से रिलेटेड या कंपनी से रिलेटेड, आप सबको इन्वॉल्व करो, उसके बाद जो बेस्ट वर्जन होगा ना वो लेकर आओ उस पॉलिसी का। दैट्स इट, बस इतना ही बोला हमने कंक्लूजन में। तो इसी तरीके से आपको अपना आर्ग्यूमेंट अटेम्प्ट करना है। आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। और जिसने नहीं करा है वो पहले आर्ग्यूमेंट अटेम्प्ट करो। Moonlighting as a word समझ नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, आप just do a Google search, like quick Google search, और अगर आपको समझ आ गया उस गूगल सर्च से तो आप तुरंत अपनी आर्ग्यूमेंट लिखने बैठ जाओ। वेग भी लिखोगे कोई बात नहीं, आप लिखना स्टार्ट करो। तो आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, I hope आप लोगों को समझ आ गया हो। That's all, all the best everyone.